वहीं रुक करते अगली खबर की ओर, जहां सुलतानपुर MP/MLA कोर्ट से इंटरनेशनल शूटर VartikaSingh को एक बड़ा झटका लगा है। VartikaSingh की अर्जी खारिज कर दी गई है। दरअसल VartikaSingh ने केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी और दो उनके सहयोगियों के खिलाफ महिला आयोग का सदस्य बनने की आड़ में 25 लाख की डिमांड और धोखाधड़ी का आरोप लगाया था, जिसके बाद ही मामला एमपी कोर्ट में चला गया, जिसके बाद अब कोर्ट की तरफ से वर्तिका की अर्जी खारिज कर दी गई है। इसके साथ ही आपको बता दें कि मानहानि केस में स्मृति ईरानी के खिलाफ आज तीन गवाहों ने कोर्ट में अपना बयान दिया और बाकी साक्ष्य के लिए पेशी होनी अभी बाकी है। हालांकि वर्तिका की तरफ से यह भी कहा गया है कि वो हाई कोर्ट में गुहार लगाएंगी, जिसकी खबर जो है अभी सामने आ रही है। तो वहीं ये पूरा मामला सुलतानपुर का बताया जा रहा है, जहां पे इंटरनेशनल शूटर VartikaSingh ने काफी गंभीर आरोप करीब पांच महीने पहले स्मृति ईरानी पर लगाए थे, उनके दो सहयोगियों पर लगाए थे कि महिला आयोग की सदस्यता के लिए भ्रष्टाचार का आरोप VartikaSingh की तरफ से लगाया गया था, जिसकी अर्जी कोर्ट ने आज खारिज कर दी है। इसके साथ ही VartikaSingh का कहना है कि वो हाई कोर्ट का दरवाजा खटखटाएंगी और वो न्याय की गुहार एक बार फिर से हाई कोर्ट में लगाएंगी। आपको बता दें पूरा मामला सुलतानपुर से सामने आया है, जहां पर VartikaSingh जो कि एक इंटरनेशनल शूटर हैं, उन्होंने MP/MLA कोर्ट में एक अर्जी दायर की थी, जहां पर उन्होंने मानहानि का केस किया था। इसके साथ ही स्मृति ईरानी और उनके दो सहयोगियों पर भ्रष्टाचार का आरोप लगाया गया था, जहां पर उन्होंने महिला आयोग की सदस्यता के लिए स्मृति ईरानी और उनके दो सहयोगियों की तरफ से 25 लाख रुपए की रकम मांगे जाने का आरोप VartikaSingh की तरफ से लगाया गया था, जिसके बाद उन्होंने कोर्ट में अर्जी दायर की थी। तो वहीं इस दौरान सुनवाई के दौरान कोर्ट ने यह अर्जी खारिज करते हुए उन्हें कहा है कि यह अर्जी खारिज कर दी जाती है। साथ ही VartikaSingh की तरफ से ये बयान सामने आया कि अब वो हाई कोर्ट का दरवाजा खटखटाएंगी और इस मामले को आगे तक लेके जाएंगी। तो वहीं आपको ये भी बता दें कि इस पूरे मामले में स्मृति ईरानी के खिलाफ आज तीन गवाहों ने कोर्ट में अपना बयान दिया और बाकी साक्ष्य के लिए अगली पेशी होनी बाकी है। हालांकि VartikaSingh की तरफ से हाई कोर्ट में गुहार लगाए जाने की खबर सामने आई है। ये पूरा मामला भ्रष्टाचार को लेकर सामने आया था। करीब पांच महीने पहले स्मृति ईरानी और उन पर आरोप लगे थे।
क्या हुआ?
आज VartikaSingh ने जो एक सौ छप्पन तीन माननीय कैबिनेट मंत्री भारत सरकार स्मृति ईरानी जी और विजय गुप्ता जी उनके निजी सचिव हैं और एक डॉक्टर रजनीश हैं, उनके खिलाफ जो दायर किया था उसको माननीय कोर्ट ने निरस्त कर दिया है। और एक परिवाद जो उन्होंने दायर किया था उसमें आज दो सौ दो का बयान हुआ है और छः तारीख अन्य गवाहों के बयान में लगा है।
आगे क्या वो?
अब वो बिल्कुल सस्ती लोकप्रियता हासिल करने के लिए किया गया था और माननीय मंत्री जी की छवि को धूमिल करने के लिए, और VartikaSingh जी की तरफ उनके खिलाफ जो है तीन तीन एफ आई आरें दर्ज हैं। एक मुसाफिर खाना थाने में दर्ज है जो विजय गुप्ता जी ने दर्ज कराया था, पर्सनल सेक्रेटरी हैं माननीय मंत्री जी के, और एक पार्लियामेंट में दर्ज हुआ है और एक एफ आई आर जो है वो एम सी जौहरी साहब आई ए एस अधिकारी हैं, उन्होंने कंप्लेंट किया है। और इसी तरह से उनके खिलाफ खुद कई मामले दर्ज हैं और बिल्कुल झूठा।
जी वकील साहब, आज के मामले में।
तो वहीं रुक करते हैं अगली खबर की ओर, जहां बीसीसीआई के अध्यक्ष सौरव गांगुली इंग्लैंड के खिलाफ तीसरे टेस्ट मैच से पहले तेईस तारीख को अहमदाबाद जा सकते हैं। भारत और इंग्लैंड के बीच अहमदाबाद के नए मोटेरा स्टेडियम में चौबीस तारीख से दिन रात का पिंक बॉल टेस्ट मैच खेला जाना है। इस टेस्ट मैच के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह को भी आमंत्रित किया गया है। तो वहीं आपको बता दें, ऐसी संभावना है कि गांगुली तेईस तारीख से लेकर पच्चीस तारीख तक अहमदाबाद में ही रहेंगे और वहीं डेढ़ महीने पहले गांगुली का दिल का हल्का दौरा पड़ने के चलते अस्पताल में उन्हें भर्ती कराया गया था। तो वहीं इलाज के बाद उन्होंने पहली बार किसी सार्वजनिक कार्यक्रम में वो हिस्सा लेने जाएंगे।